नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। RBI आपका Assistant का एक एग्ज़ाम कंडक्ट कराता है, कभी दो साल में होता है, कभी लास्ट RECRUITMENT आपका उन-, 2019 और 20 में हुआ था। तो उसके रिगार्डिंग RBI एक नोटिफिकेशन जारी करता है। RBI assistant 2022 का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है, शॉर्ट नोटिस आया है, आपके कई सारे न्यूज़पेपर पे एडवर्टीजमेंट आया है और जो डिटेल्ड नोटिफिकेशन है वो आपका 102 दिन में इनकी वेबसाइट पर अवेलेबल हो जाएगा। तो इस शॉर्ट नोटिस के अकॉर्डिंग जो वैकेंसीज आई हैं वो आई हैं 950। जोन वाइज वैकेंसीज होती हैं, अलग-अलग जोन में किस किस जोन में कितनी कितनी वैकेंसीज होती हैं ये अभी डिटेल में नहीं आया है। डिटेल में जो आया है आपका वो सिर्फ आया है आपका टोटल 950 वैकेंसीज यहाँ पर रिलीज़ करी गई हैं। कितनी वैकेंसीज हैं? 950 vacancies. RBI assistant 2022 का एग्ज़ाम, और ये आपके सामने स्क्रीन पर है नोटिस। ये आज के न्यूज़पेपर पर एडवर्टीजमेंट आया है। यहाँ पर नोटिस के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा ये 17 फरवरी 2022 से स्टार्ट हो जाएगा और last date होगा इसका 8 मार्च 2022। 17 फरवरी 2022 से 8 मार्च 2022 तक। और जो आपका प्रीलिम्स एग्ज़ाम है इसकी डेट रखी गई है 26 से 27 मार्च 2022। अब थोड़ा सा समझते हैं आखिरकार इस एग्ज़ाम के बारे में। Assistant 2022, Assistant 2022 का जो नोटिफिकेशन आया है तो ये जो आपका एग्ज़ाम होता है तीन स्टेज में होता है। जैसे कि पहला आपका होता है प्रीलिम्स, प्रीलिम्स के बाद आपका होता है मेंस और उसके बाद होता है एलपीटी यानी कि language proficiency test. Prelims exam पूरा पूरा आपका बैंकिंग का जो पैटर्न होता है वहाँ पर बिल्कुल वैसा ही होता है। इसमें आपके तीन सेक्शन होते हैं, इंग्लिश होता है, रीजनिंग होता है और आपका क्वांट्स होता है। इंग्लिश, रीजनिंग और क्वांट्स। 30 क्वेश्चन आपके इंग्लिश के होते हैं, 35 क्वेश्चन रीजनिंग के होते हैं, 35 आपके क्वांट्स के होते हैं। टोटल आपके होते हैं यहाँ पर 100 क्वेश्चन और यहाँ पर आपका जो मार्क्स होते हैं ये होता है 100 मार्क्स। और टाइम जो आपको मिलता है ये मिलता है आपको 1 आवर। एक घंटे में आपको ये टोटल 100 क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। इसके बाद आप प्रीलिम्स क्वालिफाई कर लेंगे और ये पूरा का पूरा क्वालिफाइंग नेचर होता है, क्वालिफाइंग होता है ये। इसके बाद आता है आपका मेंस एग्जाम। अब मेंस एग्जाम का क्या पैटर्न होता है? मेंस एग्जाम में टोटल 200 क्वेश्चन होते हैं, 200 नंबर के, और जो आपको टाइम मिलता है वो मिलता है 135 मिनट्स, 135 मिनट्स यानी कि 2 आवर एंड 15 मिनट्स। ठीक है, अब इसको देख लेते हैं। आपका इंग्लिश आता है, इसके साथ साथ आपका रीजनिंग आता है, इसके साथ साथ आपका क्वांट्स आता है, इसके साथ आपका आता है जनरल अवेयरनेस या जनरल नॉलेज समझ सकते हैं, और उसके बाद आता है आपका कंप्यूटर नॉलेज। हर एक सेक्शन यहाँ पर 40-40 नंबर का होता है। 40 का इंग्लिश, 40 का रीजनिंग, 40 का क्वांट्स, 40 का जीए और 40 का कंप्यूटर। तो इस तरह से ये टोटल 200 क्वेश्चंस होते हैं और जो आपके नंबर होते हैं हर एक सेक्शन 40-40 नंबर का होता है। ये होते हैं 200 मार्क्स।
सेक्शनल कट ऑफ होता है, यहाँ पर सेक्शनल कट ऑफ होता है। इसके अलावा आपका निगेटिव मार्किंग भी यहाँ पर होती है, निगेटिव मार्किंग होती है, कट ऑफ भी होता है, सेक्शनल भी होता है, ओवरऑल भी होता है। ये पूरा आपका एग्जामिनेशन पैटर्न है। जब आप ये कर लेंगे मेंस एग्जाम हो जाएगा। इसके बाद लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट होता है। हर जोन का अलग अलग जहाँ का ऑफिशियल लैंग्वेज है, as per the RBI assistant का जो ऑफिशियल इनकी वेबसाइट पर दिया गया है किस जोन के लिए कौन सी लैंग्वेज रिक्वायर्ड है, वहाँ पर उस जोन के लिए जो भी लैंग्वेज होगी उसका आपका लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा। और उसके बाद आपको फाइनल जब आप क्वालिफाई कर लेंगे, पूरा सब कुछ आपका हो जाएगा, उसके बाद आपको ज्वाइनिंग लेटर मिल जाएगा और आपका अपॉइंटमेंट हो जाएगा। ये इसका एग्जामिनेशन पैटर्न है। अभी डिटेल में इसका एडवर्टीज़मेंट नहीं आया, जब डिटेल में इसका एडवर्टीज़मेंट आ जाएगा तब हम इसके बारे में पूरा आराम से बात करेंगे कि क्या क्या इसका एग्जामिनेशन पैटर्न होता है, क्या इसका सिलेबस है। पिछले साल का कट ऑफ अगर आपको देखना है, 2016 में RICRUITMENT हुआ था, उसके बाद 2019 और 20 में आपका RICRUITMENT हुआ है। तो ये जो 2016 और 2019 वाला कट ऑफ है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहाँ से जाके इसका कट ऑफ चेक कर सकते हैं। और बाकी सारी डिटेल्स जो भी होंगी, जब इनका ऑफिशियल पूरा डिटेल्ड एडवर्टीज़मेंट आ जाएगा तब हम इसका वीडियो अपलोड कर देंगे, तो आपको वहाँ पर सारी डिटेल हम बता देंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you very much and thank you for watching.